आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा पर तुलना। जब संख्याओं की बात आती है तो हमें कई बार बड़ी या छोटी संख्या पहचानना आवश्यक हो जाता है। जैसे राहुल, रोहित और मोहित का घर एक ही रेखा में है। अगर राहुल के घर से रोहित के घर की दूरी पाँच बटे आठ किलोमीटर है और मोहित के घर की दूरी तीन बटे आठ किलोमीटर है तो राहुल के घर से किसका घर सबसे पास में है, यह पता करने के लिए हमें पाँच बटे आठ किलोमीटर और तीन बटे आठ किलोमीटर की तुलना करना आवश्यक है। यही नहीं, बल्कि वस्तुओं के वजन की तुलना, ऊंचाइयों की तुलना इत्यादि। तो चलिए जानते हैं दो परिमेय संख्याओं यानी रैशनल नंबर्स की तुलना यानी कंपैरिजन कैसे करते हैं। हम संख्या रेखा पर परिमेय संख्याओं की तुलना आसानी से कर सकते हैं। संख्या रेखा पर दाईं ओर संख्याओं का मान बढ़ता है, जबकि बाईं ओर संख्याओं का मान घटता है। चलिए आठ बटे दस और नौ बटे पंद्रह की तुलना करते हैं। जैसा कि हम देख सकते हैं, दोनों संख्याएं p बटे q रूप में है, जहां दोनों के अंश और हर पूर्णांक है और किसी भी संख्या का हर शून्य नहीं है, इसलिए ये दोनों परिमेय संख्याएं हैं। इनकी तुलना करने के लिए पहले हम इन्हें संख्या रेखा पर अंकित करेंगे। क्या आप बता सकते हैं आठ बटे दस का स्थान संख्या रेखा पर कौन से दो पूर्णांकों के बीच आएगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, चूंकि आठ बटे दस का अंश आठ हर दस से छोटा है, इसलिए आठ बटे दस का स्थान संख्या रेखा पर शून्य और एक के बीच है। आठ बटे दस का ठीक स्थान ज्ञात करने के लिए हम शून्य से एक की दूरी के दस बराबर भाग करेंगे और इनमें से आठ भाग लेकर आठ बटे दस अंकित करेंगे। इसी तरह नौ बटे पंद्रह का अंश नौ भी हर पंद्रह से छोटा है, इसलिए नौ बटे पंद्रह का स्थान भी शून्य से एक के बीच आएगा। इसका स्थान ज्ञात करने के लिए हम शून्य से एक की दूरी के पंद्रह बराबर भाग करेंगे और इनमें से नौ भाग लेकर नौ बटे पंद्रह व्यक्त करेंगे। अब हम देखते हैं कि आठ बटे दस नौ बटे पंद्रह के दाईं ओर है, इसलिए आठ बटे दस नौ बटे पंद्रह से बड़ा है। इसी तरह चलिए अब ऋण तीन बटे चार और ऋण सात बटे आठ की तुलना करें। चूंकि यहाँ दोनों ऋणात्मक परिमेय संख्याएं यानी निगेटिव रैशनल नंबर्स है, इसलिए इनका स्थान संख्या रेखा पर शून्य के बाईं ओर है। चूंकि दोनों संख्याओं में अंश हर से छोटा है, इसलिए हम यह भी कह सकते हैं कि इनका स्थान संख्या रेखा पर शून्य और ऋण एक के बीच आएगा। ऋण तीन बटे चार का स्थान शून्य से ऋण एक की दूरी को चार बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से तीन भाग लेकर दर्शाया जा सकता है।
इसी तरह ऋण सात बटे आठ का स्थान शून्य और ऋण एक की दूरी को आठ बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से सात भाग लेकर दर्शाया जा सकता है। इनके स्थानों को देखकर पता कीजिए कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी संख्या छोटी। सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इनके स्थानों को देखकर यह ज्ञात होता है कि ऋण तीन बटे चार ऋण सात बटे आठ के दाईं ओर है, इसलिए ऋण तीन बटे चार ऋण सात बटे आठ से बड़ी परिमेय संख्या है। इसी तरह चलिए अब चार बटे पाँच और ऋण तीन बटे सात की तुलना करें। यहाँ चार बटे पाँच एक धनात्मक परिमेय संख्या है और ऋण तीन बटे सात एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। इनकी तुलना करने के लिए हम इन संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करेंगे। चार बटे पाँच को हम इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं और ऋण तीन बटे सात को इस प्रकार निरूपित कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, चार बटे पाँच ऋण तीन बटे सात के दाईं ओर है, इसलिए हम कह सकते हैं कि चार बटे पाँच ऋण तीन बटे सात से बड़ी परिमेय संख्या है। इससे अब आपकी परिमेय संख्याओं की तुलना संख्या रेखा पर करने की समझ बन गई होगी। आज हमने सीखी परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा पर तुलना। अगले वीडियो में हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा के बिना तुलना। आज हम सीखेंगे परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा के बिना तुलना। हम परिमेय संख्याओं की तुलना संख्या रेखा के बिना भी कर सकते हैं। तुलना करने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि परिमेय संख्याओं का हर धनात्मक पूर्णांक है या नहीं। अगर किसी परिमेय संख्या का हर ऋणात्मक पूर्णांक होगा तो हम उस परिमेय संख्या के अंश और हर दोनों को ऋण एक से गुणा करते हैं और इस प्रकार हम हर को धनात्मक पूर्णांक बना लेते हैं। ऐसा करने पर हमें दोनों धनात्मक परिमेय संख्याएँ, एक धनात्मक और एक ऋणात्मक परिमेय संख्या या दोनों ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ प्राप्त हो सकती है। तो आइए जानते हैं प्रत्येक स्थिति में इनकी तुलना कैसे की जाती है। पहले हम देखेंगे दो धनात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना। क्या आपको याद है हम भिन्नों की तुलना कैसे करते हैं? वीडियो रोककर इस पर विचार करें। आपकी जानकारी के लिए दो धनात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना भी भिन्नों की तुलना के जैसे ही की जा सकती है। यानी कि अगर परिमेय संख्याओं का हर समान हो तो जिस परिमेय संख्या का अंश बड़ा है, वह बड़ी परिमेय संख्या होती है। जैसे पाँच बटे आठ और तीन बटे आठ में दोनों परिमेय संख्याओं का हर समान है, लेकिन पाँच बटे आठ का अंश पाँच, तीन बटे आठ के अंश तीन से बड़ा है, इसलिए पाँच बटे आठ तीन बटे आठ से बड़ी है।
अगर परिमेय संख्याओं का हर बराबर न हो तो हम दोनों परिमेय संख्याओं की तुल्य परिमेय संख्याएँ यानी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर्स ज्ञात करते हैं जिनका हर बराबर हो। जैसे अगर हमें तीन बटे चार और दो बटे छह की तुलना करनी होगी तो पहले हम चार और छह का लस यानी एलसीएम प्राप्त करेंगे बारह, फिर हम तीन बटे चार के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा कर तीन बटे चार की तुल्य परिमेय संख्या नौ बटे बारह प्राप्त करेंगे। इसी प्रकार दो बटे छह के अंश और हर दोनों को दो से गुणा कर दो बटे छह की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त करेंगे चार बटे बारह। इसका भी हर बारह है, चूँकि अब हर बराबर है और अंश नौ अंश चार से बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि नौ बटे बारह चार बटे बारह से बड़ी है या तीन बटे चार दो बटे छह से बड़ी है। इसी तरह अगर दो परिमेय संख्याओं का अंश बराबर हो लेकिन हर बराबर न हो तो वह परिमेय संख्या जिसका हर छोटा होता है बड़ी परिमेय संख्या होती है। जैसे पाँच बटे छह और पाँच बटे आठ में पाँच बटे छह पाँच बटे आठ से बड़ी है। चलिए इसकी पुष्टि करें। अगर हम इनका हर लस की विधि से समान करते हैं तो हमें पाँच बटे छह की तुल्य परिमेय संख्या बीस बटे चौबीस और पाँच बटे आठ की तुल्य परिमेय संख्या पंद्रह बटे चौबीस प्राप्त होगी। अब हम कह सकते हैं कि बीस बटे चौबीस पंद्रह बटे चौबीस से बड़ी परिमेय संख्या है, यानी कि पाँच बटे छह पाँच बटे आठ से बड़ी परिमेय संख्या है। अब चलिए एक धनात्मक और एक ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना करें। पिछले वीडियो में हमने देखा कि धनात्मक परिमेय संख्या चार बटे पाँच ऋणात्मक परिमेय संख्या ऋण तीन बटे सात के दाईं ओर है, इसलिए चार बटे पाँच ऋण तीन बटे सात से बड़ी परिमेय संख्या है। व्यापक रूप में हम कह सकते हैं कि कोई भी धनात्मक परिमेय संख्या ऋणात्मक परिमेय संख्या से बड़ी होती है। क्या अब आप बता सकते हैं ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना कैसे की जा सकती है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। मान लीजिए हमें ऋण सात बटे नौ और ऋण नौ बटे बारह की तुलना करनी है। अगर हम इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें तो हम देखते हैं कि ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह के बाईं ओर है, इसलिए ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह से छोटी परिमेय संख्या है। अब आइए इनका हर समान करते हैं। पहले हम देखते हैं कि दोनों परिमेय संख्याओं का हर धनात्मक पूर्णांक है। फिर हम हर नौ और हर बारह का लस छत्तीस प्राप्त करते हैं और इसके उपयोग से ऋण सात बटे नौ की तुल्य परिमेय संख्या ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस और ऋण नौ बटे बारह की तुल्य परिमेय संख्या ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस लिखते हैं। हर समान करने पर हम देखते हैं कि एक अंश ऋण अट्ठाईस है तथा दूसरा अंश ऋण सत्ताईस है। ये दोनों पूर्णांक है।
जब हम दो ऋणात्मक पूर्णांकों की तुलना करते हैं तो वह पूर्णांक जिसका चिन्ह के बिना मान बड़ा होता है, ऋणात्मक चिन्ह के साथ उसका मान छोटा होता है। यानी कि ऋण 28 ऋण 27 से छोटा है, इसलिए ऋण 28 बटे छत्तीस ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस से छोटा है या ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह से छोटी परिमेय संख्या है। दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना करने की एक और विधि यह भी है कि पहले हम चिन्ह को नजरअंदाज कर इनकी तुलना करें। जैसे यह चिन्ह को नजरअंदाज कर हम सात बटे नौ और नौ बटे बारह की तुलना करेंगे। हर समान करने पर हम इन्हें क्रमशः अट्ठाईस बटे छत्तीस और सत्ताईस बटे छत्तीस इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि अट्ठाईस बटे छत्तीस सत्ताईस बटे छत्तीस से बड़ी है। अगर हम इन दोनों को ऋण चिन्ह लगाएँगे तो या तो हमें इनका क्रम बदलना होगा या फिर तुलना के चिन्ह के विरुद्ध चिन्ह दर्शाना होगा। क्रम बदलकर हमें प्राप्त होगा ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस से बड़ी परिमेय संख्या है, यानी कि ऋण नौ बटे बारह ऋण सात बटे नौ से बड़ी परिमेय संख्या है। या फिर तुलना के चिन्ह का विरुद्ध चिन्ह लेकर हम कह सकते हैं कि ऋण अट्ठाईस बटे छत्तीस ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस से छोटी परिमेय संख्या है, यानी कि ऋण सात बटे नौ ऋण नौ बटे बारह से छोटी परिमेय संख्या है। दोनों स्थितियों से हमें पता चलता है कि ऋण नौ बटे बारह यह बड़ी परिमेय संख्या है और ऋण सात बटे नौ यह छोटी परिमेय संख्या है। आज हमने सीखी परिमेय संख्याओं की संख्या रेखा के बिना तुलना। अगले वीडियो में हम परिमेय संख्याओं की तुलना से संबंधित कुछ उदाहरणों को हल करेंगे। आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं की तुलना करने के उदाहरण। राज और जिया ऋण सात बटे सोलह और ऋण तेरह बटे ऋण छह की तुलना कर रहे थे। राज के अनुसार ऋण सात बटे सोलह बड़ी परिमेय संख्या है, जबकि जिया का मानना था कि ऋण तेरह बटे ऋण छह बड़ी परिमेय संख्या यानी रैशनल नंबर है। पता कीजिए दोनों में से कौन सही है। यहाँ ऋण सात बटे सोलह और ऋण तेरह बटे ऋण छह की तुलना के आधार पर हम पता कर सकते हैं कि राज और जिया दोनों में से कौन सही है। तो आइए इनकी तुलना करें। सबसे पहले हम दोनों परिमेय संख्याओं के हरों को धनात्मक पूर्णांकों यानी पॉजिटिव इंटीजर्स में परिवर्तित करेंगे, जिससे कि हम पता कर पाएं कि परिमेय संख्या धनात्मक है या ऋणात्मक है। यहाँ ऋण सात बटे सोलह का हर पहले से धनात्मक पूर्णांक है, लेकिन ऋण तेरह बटे ऋण छह का हर एक धनात्मक पूर्णांक नहीं है। क्या आप बता सकते हैं इसे धनात्मक पूर्णांक में बदलने के लिए हमें क्या करना होगा? सोचिए सोचिए।
चलिए हम बताते हैं। हमें ऋण तेरह बटे ऋण छह के अंश और हर दोनों को ऋण एक से गुणा करना होगा। ऋण तेरह को ऋण एक से गुणा करने पर हमें अंश प्राप्त होगा तेरह और ऋण छह को ऋण एक से गुणा करने पर हमें हर प्राप्त होगा छह। इस तरह से हमें ऋण तेरह बटे ऋण छह की तुल्य परिमेय संख्या यानी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर प्राप्त होगी तेरह बटे छह। यह एक धनात्मक परिमेय संख्या यानी पॉजिटिव रैशनल नंबर है, लेकिन ऋण सात बटे सोलह एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। चूँकि धनात्मक परिमेय संख्या ऋणात्मक परिमेय संख्या से बड़ी होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि तेरह बटे छह ऋण सात बटे सोलह से बड़ी है, यानी कि ऋण तेरह बटे ऋण छह ऋण सात बटे सोलह से बड़ी है। इससे यह पता चलता है कि जिया की समझ सही है। अगला उदाहरण, निम्नलिखित संख्याओं को आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर और अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ इतनी सारी संख्याओं की तुलना करना आसान बनाने के लिए हम धनात्मक परिमेय संख्याओं को इन संख्याओं के समूह से अलग करेंगे और इन्हें किसी क्रम में व्यवस्थित करेंगे। इसी प्रकार एक ऋणात्मक परिमेय संख्याओं को समूह से अलग निकालकर उसी क्रम में व्यवस्थित करेंगे और जैसा कि हमें पता है, ऋणात्मक संख्याएँ शून्य से छोटी होती है और धनात्मक संख्याएँ शून्य से बड़ी होती है। इस समझ के उपयोग से हम सभी संख्याओं को व्यवस्थित करेंगे। तो आइए पहले धनात्मक परिमेय संख्याओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। यहाँ धनात्मक परिमेय संख्याएँ हैं एक बटे दो, तीन बटे दस और पाँच बटे दो। चलिए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें। एक बटे दो में अंश हर से छोटी संख्या है, इसलिए एक बटे दो का स्थान शून्य से एक के बीच की दूरी को दो बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से एक भाग लेकर दर्शाया जा सकता है। इसी तरह तीन बटे दस का स्थान शून्य से एक के बीच की दूरी को दस बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से तीन भाग लेकर दर्शाया जा सकता है। क्या आप बता सकते हैं पाँच बटे दो का स्थान कैसे दर्शाया जाएगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। हम देखते हैं कि पाँच बटे दो का अंश हर से बड़ा है, यानी कि यह संख्या एक से बड़ी है। अगर हम पाँच को दो से विभाजित करेंगे तो हमें दो पूर्ण और शेष एक बटे दो प्राप्त होगा, यानी कि हम पाँच बटे दो को दो और एक बटे दो इस प्रकार लिख सकते हैं। इस रूप से हमें यह पता चलता है कि पाँच बटे दो का स्थान दो और तीन के बीच है। सही स्थान ज्ञात करने के लिए हम दो और तीन के बीच की दूरी को दो बराबर भागों में विभाजित करेंगे और इनमें से एक भाग लेकर पाँच बटे दो दर्शाएँगे। अब इन तीनों संख्याओं के स्थान देखकर आपको क्या पता चलता है? सोचिए सोचिए।
बिल्कुल सही। यहाँ सबसे दाईं ओर पाँच बटे दो है, इसलिए वह एक बटे दो और तीन बटे दस से बड़ी संख्या है, जबकि तीन बटे दस सबसे बाईं तरफ़ है, इसलिए वह एक बटे दो और पाँच बटे दो से छोटी संख्या है। अब हम इन संख्याओं को छोटी संख्या से बड़ी संख्या तक व्यवस्थित कर आरोही क्रम प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार क्या आप ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना कर इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित कर पाएँगे? वीडियो रोककर प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। यहाँ हम संख्या रेखा का उपयोग किए बिना तुलना करेंगे। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, कोई भी पूर्णांक एक परिमेय संख्या ही होती है। जैसे यहाँ ऋण दो को हम ऋण दो बटे एक इस प्रकार लिख सकते हैं। यह भी एक परिमेय संख्या ही है। वैसे तो हम इन संख्याओं की तुलना दो दो संख्याएँ लेकर कर सकते हैं, लेकिन लस के उपयोग से इनकी तुलना एक साथ भी की जा सकती है। आइए इसे समझें। यहाँ ऋण छह बटे सात, ऋण पाँच बटे छह और ऋण दो बटे एक के हर क्रमशः सात, छह और एक है। इनका लस यानी एलसीएम है बयालीस। इसलिए हम तीनों परिमेय संख्याओं की तुल्य परिमेय संख्याएँ ज्ञात करेंगे, जिसका हर बयालीस हो। ऋण छह बटे सात के अंश और हर को छह से गुणा करने पर हमें इसकी तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण छत्तीस बटे बयालीस। कभी कभी हम यह नहीं समझ पाते कि कौन सी संख्या से गुणा किया जाना चाहिए, इसलिए चलिए एक और विधि देखते हैं। हर बयालीस करने के लिए हम ऋण छह बटे सात को बयालीस बटे बयालीस से गुणा करेंगे। परिणाम में हम हर बयालीस रखेंगे, लेकिन अंश के बयालीस को हर के सात से भाग देंगे। बयालीस को सात से भाग देने पर परिणाम प्राप्त होगा छह, फिर हम ऋण छह और छह का गुणन कर परिणाम का अंश प्राप्त कर लेंगे ऋण छत्तीस। इस तरह से भी हमें ऋण छत्तीस बटे बयालीस यह परिणाम प्राप्त होगा। इसी तरह हमें ऋण पाँच बटे छह की तुल्य परिमेय संख्या ऋण पैंतीस बटे बयालीस प्राप्त होगी और ऋण दो बटे एक की तुल्य परिमेय संख्या ऋण चौरासी बटे बयालीस प्राप्त होगी। अब हर बराबर है, इसलिए इनके अंशों की तुलना कर हम इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं। चूँकि ऋण चौरासी ऋण छत्तीस से छोटा है और ऋण छत्तीस ऋण पैंतीस से छोटा है, इसलिए हम इन्हें आरोही क्रम में इस तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं, यानी कि ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का आरोही क्रम इस तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं। चूँकि ऋणात्मक परिमेय संख्याएँ शून्य से छोटी होती है और शून्य धनात्मक परिमेय संख्याओं से छोटी संख्या है, इसलिए सभी संख्याओं का आरोही क्रम प्राप्त करने के लिए हम शून्य को बीच में रखते हैं, इसके बाईं ओर ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का आरोही क्रम रखते हैं और दाईं ओर धनात्मक परिमेय संख्याओं का आरोही क्रम रखते हैं। अगर हम इस क्रम को उल्टा करें तो सभी संख्याएँ बड़ी संख्या से छोटी संख्या तक व्यवस्थित हो जाएँगी, यानी कि हमें इनका अवरोही क्रम प्राप्त होगा। इससे अब आपकी परिमेय संख्याओं की तुलना करने की और इन्हें क्रम में व्यवस्थित करने की समझ अच्छे से बन गई होगी।
तो आज हमने देखे परिमेय संख्याओं की तुलना करने के उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे संबंधित मिथ्या धारणा और तुलना करने की एक आकर्षक विधि। आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं की तुलना से संबंधित मिथ्या धारणा और तुलना करने की एक आकर्षक विधि। मिथ्या धारणा, निम्नलिखित में से कौन सी परिमेय संख्या यानी रैशनल नंबर ऋण इक्कीस बटे अठारह से बड़ी है? बच्चे अक्सर चिन्हों को नजरअंदाज कर परिमेय संख्याओं की तुलना करते हैं। यह तुलना करने की एक गलत समझ है। बच्चे देखते हैं कि ऑप्शन एक में दिया हर सवाल में दिए हर के बराबर है और 30 21 से बड़ी संख्या है, इसलिए वे सोचते हैं कि ऑप्शन एक सही जवाब है। दरअसल यह एक गलत जवाब है, क्योंकि अगर हम ऋण इक्कीस बटे अठारह और ऋण तीस बटे अठारह को संख्या रेखा पर अंकित करेंगे तो यह पता चलता है कि ऋण तीस बटे अठारह ऋण इक्कीस बटे अठारह के बाईं ओर है, इसलिए ऋण तीस बटे अठारह ऋण इक्कीस बटे अठारह से छोटी परिमेय संख्या है। तुलना निम्न प्रकार से भी की जा सकती है। यहाँ चिन्ह के बिना मान 30 21 से बड़ा है। जब हम चिन्ह लगाते हैं तो तुलना के चिन्ह का विरुद्ध चिन्ह रखते हैं। इस तरह से ऋण 30 ऋण 21 से छोटा है। इनकी तुलना संख्या रेखा पर भी की जा सकती है। संख्या रेखा पर ऋण 30 ऋण 21 के बाईं ओर है, इसलिए ऋण 30 ऋण 21 से छोटा है। इसी तरह कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि ऑप्शन दो में दी परिमेय संख्या ऋण इक्कीस बटे सत्रह और सवाल में दी परिमेय संख्या ऋण इक्कीस बटे अठारह का अंश बराबर है और चूंकि ऑप्शन दो में दिए परिमेय संख्या का हर छोटा है, इसलिए यह बड़ी परिमेय संख्या होगी, इसलिए वे ऑप्शन दो जवाब देते हैं, लेकिन यह भी एक गलत जवाब है। तुलना निम्न प्रकार से भी की जा सकती है। पहले हम इनका चिन्ह नजरअंदाज करेंगे। चिन्ह नजरअंदाज करने पर हम देखते हैं कि दोनों संख्याओं का अंश समान है, लेकिन हर अलग-अलग है। ऐसी स्थिति में जिस परिमेय संख्या का हर बड़ा वह छोटी परिमेय संख्या और जिस परिमेय संख्या का हर छोटा वह बड़ी परिमेय संख्या होती है, यानी कि यहाँ इक्कीस बटे सत्रह इक्कीस बटे अठारह से बड़ी है। अब यहाँ भी अगर हम चिन्ह लगाते हैं तो तुलना के चिन्ह का विरुद्ध चिन्ह रखना होगा, यानी कि ऋण इक्कीस बटे सत्रह ऋण इक्कीस बटे अठारह से छोटी है। ऑप्शन तीन में एक पूर्णांक दिया गया है। कुछ बच्चे यह नहीं समझ पाते कि पूर्णांक भी परिमेय संख्या ही है। इस तरह से ऋण एक को देखकर बच्चे यह सोचते हैं कि यह एक परिमेय संख्या नहीं है, इसलिए यह दिए सवाल का जवाब नहीं हो सकता। लेकिन दिए सवाल का सही जवाब है ऑप्शन तीन, क्योंकि प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या भी होती है, क्योंकि पूर्णांकों का हर एक लिखकर इन्हें p बटे q रूप में व्यक्त किया जा सकता है, जहां p और q दोनों पूर्णांक है और q शून्य के बराबर नहीं है।
आइए परिमेय संख्याएँ ऋण इक्कीस बटे अठारह और ऋण एक या ऋण एक बटे एक की तुलना करें। यहाँ अगर हम ऋण एक बटे एक के अंश और हर दोनों को 18 से गुणा करें तो हमें ऋण एक बटे एक की तुल्य परिमेय संख्या ऋण अठारह बटे अठारह प्राप्त होगी। चूँकि हर समान है, इसलिए हम अंशों की तुलना करेंगे। ऋण 21 ऋण 18 से छोटा है, इसलिए ऋण इक्कीस बटे अठारह ऋण अठारह बटे अठारह से छोटा है, यानी कि ऋण इक्कीस बटे अठारह ऋण एक से छोटा है। अगर हम ऋण इक्कीस बटे अठारह को संख्या रेखा पर दर्शाते हैं तो यह देखा जा सकता है कि ऋण इक्कीस बटे अठारह का स्थान ऋण एक के बाईं ओर है। इस प्रकार भी हम कह सकते हैं कि ऋण इक्कीस बटे अठारह ऋण एक से छोटी है। इसलिए दिए सवाल का सही जवाब है ऑप्शन तीन। अब आइए देखते हैं परिमेय संख्याओं की तुलना करने की एक आकर्षक विधि। मान लीजिए हमें चार बटे तेरह और तीन बटे ग्यारह की तुलना करनी है। तुलना करने के लिए हम पहली परिमेय संख्या के अंश चार का दूसरी परिमेय संख्या के हर ग्यारह से गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम प्राप्त होगा चवालीस। इसी तरह हम दूसरी परिमेय संख्या के अंश तीन का पहली परिमेय संख्या के हर तेरह से गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम प्राप्त होगा उनतालीस। यहाँ हम देखते हैं कि चवालीस उनतालीस से बड़ी संख्या है, इसलिए हम कहते हैं कि चार बटे तेरह तीन बटे ग्यारह से बड़ी है। इसी तरह आइए ऋण बारह बटे पाँच और ऋण तेरह बटे छह की तुलना करें। अब यहाँ पहली संख्या के अंश ऋण बारह का दूसरी संख्या के हर छह से गुणा करने पर ऋण बहत्तर यह परिणाम प्राप्त होता है और दूसरी संख्या के अंश ऋण तेरह का पहली संख्या के हर पाँच से गुणा करने पर ऋण पैंसठ यह परिणाम प्राप्त होता है। चूँकि ऋण बहत्तर ऋण पैंसठ से छोटी है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ऋण बारह बटे पाँच ऋण तेरह बटे छह से छोटी है। इसी तरह अगर हम नौ बटे बारह और तीन बटे चार की तुलना करते हैं तो यहाँ पहली संख्या के अंश नौ का दूसरी संख्या के हर चार से गुणा करने पर छत्तीस यह परिणाम प्राप्त होता है और दूसरी संख्या के अंश तीन का पहली संख्या के हर बारह से गुणा करने पर भी छत्तीस यही परिणाम प्राप्त होता है। दोनों स्थितियों में परिणाम बराबर है, इसलिए हम कहते हैं कि नौ बटे बारह बराबर तीन बटे चार। व्यापक रूप में मान लीजिए P बटे Q और R बटे S दोनों परिमेय संख्याएँ हैं, जिनमें Q शून्य के बराबर नहीं है और S भी शून्य के बराबर नहीं है। इनकी तुलना निम्न प्रकार से की जा सकती है। वीडियो रोककर इसे समझें। यह तुलना करने की एक और आसान विधि है। इस विधि से परिमेय संख्याओं की तुलना मौखिक रूप से की जा सकती है। तो आज हमने देखी परिमेय संख्याओं की तुलना से संबंधित मिथ्या धारणा और तुलना करने की एक आकर्षक विधि।